नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज के इस महत्वपून वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं कोलकाता की लेडी डॉक्टर के हत्याकांड के बारे में जिसमें CBI की जांच अब एक निरनायक मोड पर पहुंच चुकी है साथ ही सुप्रीम कोर्ट जल्द ही इस मामले पर अपना फैसला सुनाने वाली है क्या दोशियों को फांसी की सजा हो सकती है इन सभी सवालों के जवाब आपको आज के इस वीडियो में मिलेंगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आप आगे भी ऐसी ही जानकारियों से जुड़े रहें चलिए दोस्तों अब बात करते हैं इस मामले के बारे में कोलकाता के आरजी करर मेडिकल कॉलेज में एक बहत गंभीर और निंदनिय घटना घटित हुई एक लेडी डॉक्टर जो अपनी पढ़ाई और करियर पर ध्यान दे रही थी कानल सिर्फ बलातकार किया गया बल्कि उसकी बरबरता से हत्या भी कर दी गई इस घटना के बाद से पूरे देश में आक्रोश फैल गया है यह घटना न केवल परिवार के लिए बल्कि समाज के लिए भी एक बड़ा जटका है अब तक एक महीने से अधिक समय बीच चुका है लेकिन अब तक उस लेडी डॉक्टर को इंसाफ नहीं मिल पाया है समाज के हर वर्ग से एक ही मांग उठ रही है कि जिन आरोपियों ने इस कांट को अंजाम दिया उन्हें कड़ी सजा दी जाए इस केस की जान शुरू होते ही CBI ने पहले संजे रॉय नाम के व्यक्ति को गिरफतार किया संजे रॉय पर आरोप था कि उसने घटना को अंजाम दिया इसके बाद CBI ने और भी कई लोगों को गिरफतार किया जिनमें कॉलेज के भूतपूर्व प्रिंसिपल संदीब खोश और S.H.O. अभीजीत मंडल शामिल है गिरफतारियों का यह सिलसला तब शुरू हुआ जब CBI को मामले में कुछ शुरुआती सबूत मिले जो आरोपियों की पहचान और उनकी संगलिप्तता को साबित कर रहे थे यह गिरफतारी समाज में एक उम्मीद जगाने का काम कर रही है कि शायद इनसाफ जल्दी ही मिलेगा जांच में नए सबूतों की खोट जारी है हाल ही में CBI को कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मिली है जो यह साबित करती है कि इस हत्याकार्ण में संजे रॉय के अलावा और भी लोग शामिल हो सकते हैं यह सबूत नकेवल आरोपियों के खिलाफ बलकि घटना की पूरी परत को खोलने में मदद करेंगे CBI की टीम ने कई गवाहों से पूछ ताच की है और उनके बयान एक जटिल लेकिन सपश्ट तस्वीर पेश कर रहे है इस प्रकार जांच में तेजी आ रही है और उम्मीद है कि जल्द ही सच्चाई सब के सामने आएगी पोस्ट मॉर्टम रिपोर्ट से यह साफ हो गया है कि लेडी डॉक्टर के शरीर पर 26 गंभीर जख्म के निशान थे यह तथ्य एक बड़ा संकेत है कि इस हत्या में केवल एक व्यक्ति का हाथ नहीं था बलकि संभवता कई लोग शामिल थे पोस्ट मॉर्टम करने वाले डॉक्टर ने यह भी बताया कि उनके साथ बरबरता करने वाले ने उनके शरीर को कई बार चाकू से गोदा था यह रिपोर्ट न केवल मामले की जटिलता को दर्शाती है बलकि यह भी बताती है कि इस मामले में अब तक की गिरफतारियां परियाप्त नहीं हो सकती यह जानकर हर किसी को जटका लगा है कि एक व्यक्ति के लिए इतनी बरबरता करना संभव नहीं हो सकता लेडी डॉक्टर के माता पिता ने सी बी आई से कई बार मिलकर इनसाफ की गुहार लगाई है उनके आंसू और दर्ड ने हर किसी को जगचोर कर रख दिया है उन्होंने सी बी आई से स्पष्ट दौर पर कहा कि उनकी बेटी को इनसाफ दिलवाने की जम्मेदारी सरकार और जाँच एजनसियों की है उनके माता पिता ने कहा कि जब तक असली कातिल पकड़े नहीं जाते उन्हें चैन नहीं आएगा उनका यह आँवान समाज के हर वर्ग के लिए एक सीख है कि हमें न्याई के लिए संगश करते रहना चाहिए सी बी आई की जांच में एक और बड़ा नाम सामने आया है संजीव मुखर जी यह व्यक्ति अब तक फरार है और उसकी गिरफ़तारी सी बी आई के लिए एक चुनौती बनी हुई है कई बार सी बी आई की टीम उसे खोजने में नाकाम रही है उसकी गिरफ़तारी से मामले में और भी महत्वपून खुलासे हो सकते हैं क्योंकि वह उस राद घटना के समय मौजूद था उसकी गिरफ़तारी से मामले की गुथी सुलजाने में मदद मिलेगी और यह भी साबित होगा कि वह किस तरह से इस पूरे कांड में शामिल था इस मामले में एक और चौंकाने वाला पहलू सामने आया है पोस्ट मॉर्टम करने वाले डॉक्टरों को धमकी दी गई थी कि यदि उन्होंने सही तरीके से पोस्ट मॉर्टम नहीं किया तो उनके लिए परिणाम भयानक होंगे इस धमकी के बाद डॉक्टरों ने जल्दी जल्दी पोस्ट मॉर्टम किया जिससे पूरी प्रक्रिया में गंभीरता आई यह मामला न केवल डॉक्टरों के लिए बल्कि पूरे स्वास्थे प्रणाली के लिए एक चेतावनी है कि अगर न्याई की प्रक्रिया में हस्तक शेप किया गया तो इससे समाज को कितनी बड़ी हानी हो सकती है CBI ने सपश्ट किया है कि वे किसी भी कीमत पर असली कातिल को सजा दिलाने के लिए प्रतिबध है उनकी ओर से कहा गया है कि अगर उन्हें फांसी की सजा दिलवाने के लिए कुछ भी करना पड़े तो वे पीछे नहीं हटेंगे CBI की यह संकलपना सभी को यह विश्वास दिलाती है कि इस मामले में न्याय होगा उनकी यह घोशना समाज में एक उम्मीद जगा रही है कि शायद अब इनसाफ चल्दी ही मिलेगा सुप्रीम कोर्ट 15 अक्टूबर 2024 को इस मामले पर अपना फैसला सुनाने वाला है यह फैसला हर किसी के लिए अत्यन्त महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे यह तै होगा कि क्या दोशियों को फांसी की सजा दी जाएगी सभी की निगाहें सुप्रीम कोर्ट पर टिकी हुई है और समाज में चर्चा हो रही है कि न्याई की इस प्रक्रिया में क्या होगा यह एक ऐसा मामला है जिसमें सभी को न्याई की आशा है और सभी यही चाहते हैं कि दोशियों को सक्त से सक्त सजा दी जाए दोस्तों, इस विडियो के माध्यम से हमने कोलकाता की लेडी डॉक्टर के हत्या कांड के बारे में कई महत्वपून बाते साजा की हैं हर किसी का यही सपना है कि इस बेटी को इनसाफ मिले इस घटना ने समाज को जगजोर दिया है और हमें इस मुद्दे पर खुलकर बात करनी चाहिए अगर आप भी चाहते हैं कि इस कांड में दोशियों को सजा मिले तो इस विडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अपने विचार कमेंट में जरूर बताएं हम सभी मिलकर इस बात का प्रयास कर सकते हैं कि न्याई जल्दी से जल्दी मिले जै हिंद